नमस्कार दोस्तों, तो चलिए आज की इस क्लास में हम लोग बात करेंगे अपने एक राष्ट्रपति के.आर.नारायणन के जीवन परिचय के बारे में जानेंगे। इससे पहले हम लोग डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा के बारे में बात कर चुके थे। याद रखिए आपके सभी प्रधानमंत्री यानी कि आपके पंडित जवाहरलाल नेहरू से लगाकर आपके नरेंद्र मोदी तक सभी की हम लोग Biography कवर कर चुके हैं और आपके राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद से डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा तक की देख चुके हैं। और भी जो व्यक्ति महत्वपूर्ण रहते हैं हमारे लिए उनके बारे में भी हम लोग बात करते रहते हैं समय समय पर। तो याद रखिए Biography से के नाम से जो आपकी प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है उसी में सभी लोगों की Biography आपकी कवर है। तो आज बात करने वाले हैं किसके बारे में, के.आर.नारायणन साहब के बारे में। तो ये देखिए इनकी पिक्चर्स है, के.आर.नारायणन साहब। के.आर.नारायणन बहुत ही प्रभावशाली इन्हें माना जाता है। ये एक मेहनती व्यक्ति थे जिन्होंने कड़ी मेहनत करके विपरीत परिस्थिति में सफलता हासिल की। के.आर.नारायणन का जन्म बहुत गरीब दलित परिवार में हुआ था। याद रखिए दलित हैं। उन्होंने पढ़ाई व काम के लिए कड़ी मेहनत की और के.आर.नारायणन देश के दसवें राष्ट्रपति और जो पहले दलित और मलयाली राष्ट्रपति थे। जो अभी आपके डॉ आपके अभी जो कोविंद साहब हैं ये भी दलित राष्ट्रपति हैं, याद रखिए, ठीक है। तो इनका पूरा नाम क्या था के.आर.नारायणन साहब का? kocheril raman narayanan। क्या नाम था? kocheril raman narayanan स्वतंत्र भारत के द, पहले दलित और मलयाली राष्ट्रपति थे। इनका जन्म होता है आपका 27 अक्टूबर 1920 में। कब? 27 अक्टूबर 1920। कहाँ होता है? केरल के एक छोटे से गांव पेरुमन पेरुमथोनम ऊझाबूर में, एक तिरुवनकोर में है, याद रखिए केरल में। वैसे इनका जन्म 4 फरवरी 1920 को हुआ था, लेकिन जब इनके अंकल स्कूल में इनका दाखिला के लिए गए तो सही तारीख पता ना होने की वजह से इन्होंने 27 अक्टूबर 1920 लिखवा दी थी। तो याद रखिए अभी भी आप लोग देखते हैं कि आपकी डेट ऑफ बर्थ स्कूल में अलग होती है और रियल में आपकी जन्म किसी और डेट को होता है। तो यही इनके साथ हुआ। तो इसके बाद से आप जानते हैं कि वही डेट याद रखी जाती है जो मार्कशीट में रहती है, यानी कि स्कूल में जो एडमिशन के समय याद रखी जाती थी। तो इनकी यही तारीख है 27 अक्टूबर 1920। इसके बाद से इसे ही ऑफिशियल मान लिया गया है डेट। के.आर.नारायणन बहुत गरीब परिवार के थे। वे परवान जाति के थे, जिनके अनुसार उन्हें नारियल तोड़कर अपना भरण पोषण करना होता था। इनके पिता का नाम था कोचेरिल रमन विदयार और माता का नाम था पुन्ना थटुराविधि पप्पियम्मा। याद रखिए, दक्षिण भारत में ऐसे ही नाम रखे जाते हैं, आपको याद रखना पड़ेगा क्योंकि दक्षिण भारत में इसी तरह के आपने नाम सुना होगा। के.आर.नारायणन के पिता के पिता ने भारतीय पद्धति की चिकित्सा शिक्षा व आयुर्वेद का गहराई से अध्ययन किया था। उन्हें इसकी अच्छी समझ थी, जिसकी वजह से सभी उनका बहुत सम्मान किया करते थे। के.आर.नारायणन सात भाई भाई बहन थे। कितने? सात भाई बहन थे और वे चौथे नंबर के थे। इनकी एक बड़ी बहन गौरी होम्यो होम्योपैथी थी। गरीब होने के बावजूद इनके पिता ने शिक्षा को हमेशा प्राथमिकता दी है। याद रखिए, पढ़े लिखे परिवारों में यही रहता है कि घर में खाने की व्यवस्था हो या नहीं, लेकिन वो बच्चों को पढ़ाने पर विशेष जोर देते हैं और वो अपने हिसाब से सही करते हैं। आप सोचिए कि अगर आपका बच्चा पढ़ लिख कर कुछ कर जाता है तो वो अपने पैरों पर खड़ा हो जाएगा। अगर आप सोचते हैं कि आज पेट भर लें, बच्चों को रहने दीजिए, तो आप अपने पैर पर तो कुल्हाड़ी पटक रहे हैं, साथ में आप लोग अपने बच्चों की ज़िंदगी से भी खेल रहे हैं। इसलिए अपने बच्चों को पढ़ाइए ज़रूर आप लोग। और मेरी इच्छा तो है कि पूरा देश में शिक्षा स्वास्थ्य का इस तरह की व्यवस्था फ्री होनी चाहिए, बिल्कुल कोई भी वंचित ना रहे, स्वास्थ्य क्षेत्र से कोई भी वंचित ना रहे, शिक्षा से भी कोई वंचित ना रहे। के.आर.नारायणन की प्रारंभिक शिक्षा 1927 में उजाबुर के अवर प्राथमिक विश्वविद्यालय में विद्यालय में हुई। उस समय आने व जाने का उचित साधन नहीं होता था, जिस वजह से शिक्षा के लिए उन्हें पंद्रह कितना रोज पंद्रह किलोमीटर पैदल जाना पड़ता था। के.आर.नारायणन जी के पिता के पास इतनी राशि भी नहीं थी होती थी कि वे अपने बच्चों को स्कूल में दाखिला के लिए शिक्षा शुल्क दे सकें, जिस वजह से बालक नारायण को हमेशा अपनी क्लास के बाहर खड़े होकर ही शिक्षा ग्रहण करनी पड़ती थी। आप समझ सकते हैं कि उस समय क्लास के बाहर खड़े होकर इन्होंने शिक्षा प्राप्त की। आज के बच्चों को देखिए, पूरी व्यवस्था दी जा रही है, फिर भी नहीं पढ़ पा रहे हैं। समझ रहे हैं आप लोग? तो उस समय के लोग जो भी बच्चे हुआ करते थे मेहनती भी थे, और आज के बच्चों को देखिए, फोर व्हीलर सभी को ऐसी स्कूल जाने के लिए फोर व्हीलर, किसी किसी को बाइक, मोबाइल, लैपटॉप, हर तरह की सुविधा दी जा रही है, फिर भी नहीं पढ़ रहे हैं। के.आर.नारायणन जी के पास किताबें खरीदने के लिए भी पैसे नहीं थे। वे अपने दोस्तों से किताब ले लेकर नकल कर कर लेते थे। 1931 से 35 तक के.आर.नारायणन ने our lady of Lourdes school से शिक्षा प्राप्त की। सन उन्नीस सौ सैंतीस के के.आर.नारायणन जी ने सेंट मैरी हाई स्कूल से मैट्रिक की परीक्षा उत्तीर्ण की। स्कॉलरशिप की मदद से आर नारायण जी ने इंटरमीडिएट की परीक्षा कोट्टायम के सी एम एस स्कूल से 1940 में पूरी की। 1943 में उन्होंने बी ए और एमए इंग्लिश लिटरेचर में त्रावणकोर विश्वविद्यालय से किया। वे पहले ऐसे दलित थे जिन्होंने फर्स्ट क्लास में अपनी डिग्री पूरी की। आपको यहाँ बता दें, अधिकतर बच्चों को अब आप देख सकते होंगे कि लैपटॉप, फोन, गाड़ी, बाइक, कार, ये सभी आपकी टाइम को बचाने के लिए आई हुई थी। लेकिन आज हम देख रहे हैं कि मोबाइल को किस लिए आया था मोबाइल, इसलिए कि उसका उपयोगी कुछ हो सके, टाइम बच सके। चौबीस घंटा तो आज से पहले भी हुआ करता था एक दिन में, और चौबीस घंटा आज भी होता है। लेकिन हम आजकल क्या कर रहे हैं कि इस समय को यहाँ से करके मोबाइल, फ़ोन, गाड़ी, इन तरह की जो भी भौतिक वस्तुएं हैं इन्हीं में लगा दे रहे हैं और बोलते हैं हमारे पास समय नहीं है। पहले के लोगों को देखते होंगे आपकी शादी में भी जाते थे, आज के लोगों को देखिए शादी, दोस्तों, घर परिवार से मिलने के लिए बिल्कुल भी टाइम नहीं है। किसी से पूछिए नब्बे से पंचानवे परसेंट यही शब्द बोलेंगे, यार मेरे पास टाइम नहीं है। और इनके पास टाइम तब तक नहीं रहता है जब तक ये, आप समझ रहे हैं कहाँ ना पहुँच जाए तब तक, यानी कि ये ऊपर ना पहुँच जाए तब तक इनके पास टाइम नहीं रहता है। पहले के आदमियों को देखिए कितना भी व्यस्त हुआ करता था, फिर भी आपकी शादी किसी घर में हो रही किसी के यहाँ तो वो जाया जरूर करता था। और निमंत्रण देने के लिए आप सोचिए कि कार्ड देने के लिए शादियों के पाँच पाँच दस दस सौ किलोमीटर जाते थे लोग। और आप सीता, किसी ने अभी सवाल पूछा हुआ था कि ये हकीकत है कि अयोध्या से श्रीलंका तक भारत पूरा पार करते हुए क्या सच में भगवान श्री राम गए हुए थे? तो तभी तो उन्हें पुरुषोत्तम राम कहा गया, तभी तो उन्हें याद रखा जा रहा है, उन्हें भगवान माना जा रहा है। आप समझ रहे हैं कि अपनी बीवी की खोज के लिए, अपनी पत्नी की खोज के लिए सब कुछ छोड़कर वो इतनी दूरी तय की। और आज के लोगों को देखिए, अगर बीवी चली जाए तो दूसरी पड़ोसन देख लेंगे, अपनी व्यवस्था कर लेंगे। तो हर कोई श्री राम नहीं बन सकता है, हनुमान नहीं बन सकता है। हकीकत रहा होगा तभी याद रख रहे हैं हम लोग। लेकिन आप भी समझ रहे हैं आज एक सौ तीस चालीस के करोड़ जनसंख्या पहुंच चुकी है, एक सौ तीस चालीस करोड़। तो हर किसी को थोड़ी याद रखा जाएगा, उसी को याद रखा जाएगा जो आज इतिहास में कुछ काम करेगा। वरना डेली ही मर रहे हैं यहाँ अपने इंडिया में भी, कोई याद रखता है कौन जा रहा है कोई। तो आज जो आप करोगे वही कल इतिहास बनेगा हमारा। उन्नीस सौ चवालीस पैंतालीस में के.आर.नारायणन जी ने दी हिंदू यानी कि द हिंदू और द टाइम्स ऑफ इंडिया में पत्रकार के रूप में कार्य भी किया। इस दौरान 10 अप्रैल 1945 में उन्होंने महात्मा गांधी जी का इंटरव्यू लिया था। याद रखिए द हिंदू, आज अगर आप सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं तो ये पेपर आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहते हैं। दी हिंदू और द टाइम्स ऑफ इंडिया, यही पढ़ने की सलाह दी जाती है आपको।
10 अप्रैल 1945 को इन्होंने महात्मा गांधी जी का इंटरव्यू किया। के.आर.नारायण जी को हमेशा से विदेश जाकर पढ़ाई करने का मन था, किंतु उनकी आर्थिक स्थिति इसकी उसकी इजाज़त नहीं देती थी, यानी कि आर्थिक स्थिति उनकी खराब थी। स्कॉलरशिप का भी उस समय प्रावधान नहीं था। सो के.आर.नारायण जी ने जे आर डी टाटा को एक चिट्ठी लिखी और मदद मांगी। टाटा ने उनकी मदद की और वे राजनीति विज्ञान की शिक्षा के लिए लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स चले गए। लंदन चले गए। 1948 में वे भारत लौट आए। उन्होंने प्रोफेसर लास्की ने उनके प्रोफेसर लास्की ने उन्हें जवाहरलाल नेहरू जी से मिलवाया। नेहरू जी ने उन्हें आई एफ एस की नौकरी दिलवाई। फिर के.आर.नारायण जी ने उन्नीस सौ उनचास में बर्मा चले गए। इस दौरान उन्नीस सौ चौवन में दिल्ली स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में उन्होंने अपने बच्चों को शिक्षा भी दी। 1978 में आई एफ एस के रूप में जब उनका कार्यकाल समाप्त हुआ तो उसके बाद उन्नीस सौ उन्यासी से 80 तक जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय में उपकुलपति रहे। इसके बाद 1980 में तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी ने उन्हें 1980 से 84 तक अमेरिका का भारतीय एम्बेसडर के लिए नियुक्त किया, यानी कि एक तरह से राजदूत बनाया गया। अब बात करते हैं के.आर.नारायण साहब के राजनीतिक सफर क्या रहा। इंदिरा जी के कहने पर उन्नीस सौ चौरासी में वे राजनीति में आ गए एवं लगातार तीन बार लोकसभा चुनाव में उट्टापल, उट, उट्टापलल केरल में कांग्रेस की सीट से विजय होकर लोकसभा पहुंचे। याद रखिए, दक्षिण भारत में जो भी एक गांव भी होते हैं ये भी बड़े ऊटपटांग नाम रख दिए जाते हैं, समझ रहे? तो केरल से कांग्रेस की सीट पर विजय हुए तीन बार और लोकसभा पहुंचे। ये आपकी निम्न सदन होता है, ठीक है। सद, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति, संसद के तीन हिस्से होते हैं। तो जो आपके राज्यसभा होते हैं ये आपके विधायक चुनते हैं, विधायक इन्हें ही मनोनीत करते हैं राज्यसभा सदस्यों को। लोकसभा के सदस्य आपकी जनता द्वारा चुने जाते हैं और जो राष्ट्रपति होता है इन्हें आपकी लोकसभा, राज्यसभा और जो विधानसभा के सदस्य होते हैं निर्वाचित सदस्य, याद रखिए एक शब्द यहाँ, निर्वाचित सदस्य राष्ट्रपति का चुनाव करते हैं। इसके बारे में हम लोग बड़े अच्छे से पढ़ चुके हैं पॉलिटी में, ठीक है। उन्नीस सौ पचासी में के.आर.नारायण को राजीव गांधी सरकार के केंद्रीय मंत्रिमंडल में भी सम्मिलित किया गया। इन्होंने योजना, विज्ञान, विदेश से जुड़े मामलों, मामले एवं तकनीक से जुड़े कार्य को संभाला। उन्नीस सौ नवासी में जब कांग्रेस सत्ता से बाहर हो गई तब के.आर.नारायण जी एक विपक्षी सांसद के रूप में अपना कार्य देखते थे। किंतु जब उन्नीस सौ इक्यानवे में कांग्रेस वापस सत्ता में आई तब नारायण जी को कैबिनेट में शामिल नहीं किया गया।
राष्ट्रपति शंकर दयाल शर्मा जी के कार्यकाल में के.आर.नारायणन जी उन्नीस सौ बानवे में उपराष्ट्रपति बनाए गए हैं। उन्नीस सौ बानवे में सत्रह जुलाई उन्नीस सौ संतानवे में नारायण जी को राष्ट्रपति बना दिया गया। के.आर.नारायणन साहब को राष्ट्रपति बना दिया गया जुलाई उन्नीस सौ संतानवे में। उन्होंने सर्वसम्मति से राष्ट्रपति पद हासिल किया। राष्ट्रपति कार्यकाल के दौरान उन्होंने दलित, अल्पसंख्यक एवं गरीबों के लिए बहुत कार्य किए और दो हज़ार दो में के.आर.नारायणन जी का कार्यकाल समाप्त हो गया, क्योंकि आप जानते हैं कि पाँच साल का कार्यकाल होता है राष्ट्रपति का, और जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन से चला, संतानवे से, और जाकर दो हज़ार दो में खत्म हो गया। इसके बाद आपने देखा होगा कि डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम साहब आप, आपके आए। इनके बारे में भी हम लोग इस लेक्चर की जस्ट बाद बात करेंगे, ठीक है, अगले लेक्चर में। अब लास्ट सफर की बात करते हैं के.आर.नारायणन साहब की। तो पाँच नवंबर सन दो हज़ार पाँच को army research and referral hospital New Delhi में उनका निधन निमोनिया बीमारी के कारण हो गया। दिल्ली में जवाहरलाल नेहरू के शांतिवन के बाजू में इनका समाधि स्थल बनाया गया। क्या किया गया? समाधि स्थल बनाया गया, जिसे एकता का स्थल भी कहते हैं। क्या कहते हैं? जिसे एकता का स्थल भी कहते हैं। और याद रखिए, वे लोकसभा चुनाव मतदान करने वाले तथा राज्य की विधानसभा को संबोधित करने वाले पहले राष्ट्रपति थे। कौन? के.आर.नारायणन साहब। तो ये कहानी थी आपकी के.आर.नारायणन साहब के जीवन की। अगले हमारे राष्ट्रपति होंगे डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम की कहानी, ठीक है, याद रखिए।